हम लोग डिसकस करेंगे टैंटिस ग्राइन स्लम एंड फॉर्मढ़ला वन-वन चैंपियन्शिप 2020 के बारे में चली सबसे पहले डिसकस करते हैं टैनिस-ग्राज स्लम म चैंपियन्स अफ 20- 20 इसमें चार टौर्नामेंट होते हैं Australian Open, Wimbledon Open, French Open and US Open. Australian Open hard coat पर खेला जाता है. Wimbledon Open, grass coat पर, French Open, clay coat पर और US Open hard coat पर खेला जाता है. चलिए सबसे पहले देखते हैं Australian Open के बारे में. Australian Open में 2020 Men's Single के चांपियन रहे हैं नुवाक जोकोविक जोकी सर्बिया के रहने वाले हैं. और 2020 Women's Single की चांपियन रही हैं सोफिया कैनिन जोकी अमेरिकार की रहने वाली है. Wimbledon Open इस साल कैंसल हो गया. आगे देखते हैं French Open. French Open के 2020 Men's Single की चांपियन रहे हैं Raphael Nadal जोकी स्पेन के रहने वाले हैं. 2020 French Open के Women's Single की चांपियन रही हैं Iga Swain Tech जोकी पॉलेन की रहने वाली हैं. US Open. US Open के 2020 Men's Single के चांपियन हैं Dominic Thin जोकी आस्ट्रिया के रहने वाले हैं. और 2020 Women's Single की चांपियन रही हैं Naomi Oshaka जोकी जैपैन की रहने वाली हैं. अब देखते हैं Formula One World Championship 2020 के बारे में. इसमें Austrian Grand Prix Champion Tournament जो है वो वोल्टेरी वोटास ने जीता है जोकी Mercedes Company की तरफ से खेलते हैं और जो Finland के रहने वाले हैं. रश्यन Grand Prix भी वोल्टेरी वोटास ने जीता है जो Mercedes Company की तरफ से खेलते हैं और Finland के रहने वाले हैं. 70th Anniversary Grand Prix Max Verstapp ने जीता है जो Red Bull Company की तरफ से खेलते हैं और Netherlands के रहने वाले हैं. इटालियन Grand Prix प्यरी Gasly ने जीता है जोकी Alfa Tori Honda Company की तरफ से खेलते हैं और France के रहने वाले हैं. Rest जितने भी Prix है उसे Levis Hamilton ने जीता है. Levis Hamilton ने कम से कम 10 Prix जीता है. इन चारों के अलावा जितने भी Prix आएंगे वो Levis Hamilton ने जीता है. Levis Hamilton Mercedes Company की तरफ से खेलते हैं और वो United Kingdom के रहने वाले हैं. तो हम लोग को बस वो तीन नाम याद रखना है वोल्टेरी वोटास, मैक्स वर्स टैप, प्यरी, गैसले. बाकि जितने भी Grand Prix के नाम आएंगे वो Levis Hamilton ने जीता है. आज के लिए बस इतना ही थैंक यू.